Okay okay, so good evening everyone. So I hope सब लोग सही होंगे। एक्चुअली मुझे कमेंट शो नहीं हो रहे हैं तो I don't know class में आपको सुन रहा है नहीं सुन रहा, सुन ही रहा होगा, ठीक है। बाकी एक्चुअली कुछ दिक्कतें चल रही हैं यूट्यूब में, I don't know क्या है, क्या से क्या होता रहता है कभी कभी, ठीक है। और कभी क्लास थोड़ी सी लेट हो जाती है इन चक्करों में, कभी कमेंट शो नहीं करते, पता नहीं क्या करते रहते हैं ये यूट्यूब वाले भी, पता नहीं क्या चलता रहता है सिस्टम से इनका। चलो कोई ना, एनीवेज I hope आप लोग सही होंगे, ठीक है। और जी जैसे जैसे मतलब ये वॉचिंग बढ़ती जाएगी तो मुझे पता लगता रहेगा कि हाँ जो हमारी <laughs> आवाज़ है प्रॉपर तरीके से पहुंच रही है आप लोगों को। करो यार इसका कुछ। तो देखते हैं, स्टार्ट करते हैं आप अपने सेशन को, ठीक है। अभी एक दो मिनट में चल जाएगा आपका कमेंट सेक्शन वाला, ठीक है। कमेंट सेक्शन वाला जो है अभी चल जाएगा, पता नहीं क्यों बंद सा है, बाकी टीम काम कर रही है इसके ऊपर, अभी कर देती है वो सही, ठीक है। तो चलते हैं जी अपने सेशन की तरफ। तो जैसे कि आपको पता है कि आज हम सेशन में डिस्कस करने वाले हैं हमारा द सेट नंबर 17, ठीक है। सत्रह नंबर सेट डिस्कस करेंगे हमारा रेलवे और प्लस static जीके का। और इस वीडियो को लेके आ रहा हूँ मैं, मेरा नाम है doctor Vipan Goyal, as you know, ठीक है। चलिए जी आगे स्टार्ट करते हैं। बाकी इस लेक्चर की जो पीडीएफ्स होती हैं वो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो मेरा, dr vipan goyal के नाम से। यहाँ पे आपको सारे लेक्चर्स, सारी नोटिफिकेशंस, जो भी मुझे मैसेज देना होता है आप लोगों को तो मैं यहाँ पे जो है सेंड करता हूँ, ठीक है। और इंस्टाग्राम के ऊपर आप मेरे से जुड़ सकते हैं dr vipan goyal के नाम से। और यहाँ पे ही मैं काफ़ी बच्चों के साथ कनेक्ट रहता हूँ, क्योंकि बाकी मैं चीज़ें इतनी नहीं चलाता, बस इंस्टाग्राम एंड टेलीग्राम जो है चैनल है ये प्रॉपर तरीके से मैं चलाता हूँ, ठीक है। और प्लस मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, आप परचेज कर सकते हैं Studyiq ऐप के ऊपर। The one is the GS course, and GS course जो है हमारा पूरा का पूरा थियोरी कोर्स है, इसमें पूरी की पूरी थियोरी हमने टॉपिक वाइज चीज़ें डिस्कस की हुई हैं। और दूसरा कोर्स है हमारा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स, दस हज़ार एमसीक्यू कोर्स, इसमें हम चैप्टर वाइज एमसीक्यू डिस्कस कर रहे हैं। और हाल ही में, क्योंकि ये देखिए मैं आपकी चीज़ बताता हूँ, मैंने आपको एक प्रॉमिस किया था टेन थाउजेंड वालों को कि बेस्ट फाइव हंड्रेड आपको जो है जितने भी अक्टूबर मंथ के अंदर exam होंगे उनके लिए आपको मैं एक सीरीज़ डाल दूंगा यहाँ पे। अब ये कुछ बच्चे कहते हैं कि सर जीएस कोर्स में भी डाल दो, भाई ये टेन थाउजेंड सीरीज़ का पार्ट है जो हम बेस्ट एमसीक्यू डाल रहा हूँ ना, फाइव हंड्रेड, पाँच सौ क्वेश्चन कम हो जाएंगे, जाने के नाइन्टी फाइव हंड्रेड बनेंगे इनके, ठीक है। वो जो मैंने ऑलरेडी बना रखे हैं इनको, वो इनको दे रहा हूँ कि हाँ भाई तुम लो, ऐसा नहीं है फिर तो तुम कहोगे ये वाला हमें दे दो, हमें ये वाला दे दो, कोर्स दे दो, ऐसी चीज़ें नहीं होती। आप जिस जो चीज़ आपके पास है ना उसको रिवाइज करो मैक्सिमम, चाहे आपने ये कोर्स ले रखा है चाहे आपने ये कोर्स ले रखा है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम रिवाइज करो, पढ़ो। और इससे ये नहीं सर ये भी दे दो वो भी दे दो, चीज़ें इकट्ठे करते जाओगे तो चीज़ें इकट्ठे करते रह जाओगे आप, ठीक है।
तो ये दोनों कोर्सेज आप परचेज कहाँ से कर सकते हो? हमारी Studyiq ऐप से। तो करना क्या पड़ना है आपको, Studyiq की ऐप आपको डाउनलोड करनी है। Studyiq ऐप चाहे प्ले स्टोर से डाउनलोड करो, चाहे आप जो है डाउनलोड करो हमारे जो लिंक मिल जाएगा कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो यहाँ पे आपको होम पेज के ऊपर नजर आएगा यहाँ पे बेस्ट सेलिंग कोर्स, तो यहाँ पे आपको व्यू ऑल का बटन है, दबा देना। तीसरे चौथे नंबर के ऊपर आपको ये वाला कोर्स दिख जाएगा और लास्ट में आपको टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स नजर आ जाएगा। और अपनी प्रिपरेशन को आप आगे बढ़ाइए, कोर्स परचेज कीजिए जो आपको अच्छा लगता है। अगर आप बिल्कुल भी जीएस नहीं आती तो आप बिल्कुल स्टार्ट से स्टार्ट कीजिए gs कोर्स से। और अगर आप थोड़ी बहुत भी आपको जीएस आती है, थोड़ा बहुत भी पता है, ठीक है, तो आप सीधा टेन थाउजेंड एमसीक्यू पर कोर्स परचेज कीजिए और अपनी प्रिपरेशन को आप नेक्स्ट लेवल के ऊपर लेके जाइए, ठीक है। और जिन लोगों ने ये टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स वाला जो परचेज कर रखा है, मुझे बताएंगे आ, मुझे बताएंगे मेरे इंस्टाग्राम के ऊपर कि किस तरीके से उनको ये कोर्स लगा। जो बेस्ट फाइव हंड्रेड के जीके के क्वेश्चन मैंने डाले हैं, आज मैंने वन सेट डाला है, तो वो बताना मुझे, ठीक है। तो क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले क्विज जैसे हमारा रहता है, तो क्विज को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो देखिए जी, कुछ क्वेश्चन है, क्विज है, तो ये जो क्विज वाला सेक्शन है, ठीक है, क्रॉस कर दूँ इसको, ओके, सो ये जो आ, ये वाला पार्ट है आपका, ठीक है, ये क्वेश्चन पहले क्विज करेंगे आप, आ, इसको मैं हिंदी में अनुवाद करता हूँ और दूसरा जो है इसके बाद जो भी क्वेश्चन बनेंगे आप उनसे आंसर देते रहना, ठीक है। हाँ जी, तो देखिए जी, पहला क्वेश्चन क्या कहता है, नेशनल हैंडलूम डे हम कौन सी डेट को मनाते हैं, पहला question. Electronic corporation of India जो है वो कौन सी जगह में है, कौन सी स्टेट में है हमारे। Central marine fishery research institute मतलब क्या हो गया, केंद्रीय जो है आपका मैरीन मतलब जलवाली, फिशरी मतलब मछली, रिसर्च मतलब अनुसंधान और इंस्टीट्यूट मतलब केंद्र, केंद्रीय मछली और रिसर्च अनुसंधान केंद्र जो है आपका कहाँ पे है, ठीक है। एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया को कब स्टैब्लिश किया गया था, कौन से साल में किया गया था। और ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है इसकी रिपोर्ट कौन तैयार करता है, ये आपको बताना है, ठीक है, बताना है, ये सारे आंसर बताने हैं आप लोगों को। उसके बाद है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट, हमारे जो आर्थिक स्थिति है वो पूरे देश की कौन रिपोर्ट तैयार करता है, पूरे वर्ल्ड की, कि कैसे आपकी आर्थिक स्थिति है, आउटलुक। बीबी का मकबरा कहाँ पे है। मद्रास हाई कोर्ट जो है वो कॉमन हाई कोर्ट है कौन कौन सी स्टेट्स की। रनकपुर जैन टेम्पल जो है ये कहाँ पे है, रनकपुर जो है आपका जैन टेम्पल है ये कहाँ पे है, कौन से आपके राज्य में है, ठीक है, ये आपको बताना है। And next one is the Agra fort कहाँ पे है, ठीक है, आगरा फोर्ट कहाँ पे है। क्या बात है, आजकल आज आपके आंसर ही नहीं आ रहे बिल्कुल भी, आज आप आंसर क्यों नहीं दे रहे हो लोग, आपको कुछ भी नहीं आता इनमें से, कोई भी क्वेश्चन नहीं आता आप लोगों को। हाँ कोई भी क्वेश्चन नहीं आता, सिंगल क्वेश्चन भी नहीं आता। मैंने दस क्वेश्चन बताए हैं आप लोगों को, कोई क्वेश्चन भी नहीं आता आप लोगों को। तो मतलब समझ रहे हो आप कहाँ पे हो, कुछ भी नहीं आता आप लोगों को, बस हवा में करवा लो, सर ये कर दो, सर वो कर दो, सर ऐसे कर दो, सर वैसे कर दो, कुछ नहीं आता आप लोगों को। ना तुम Current Affairs की क्लास देखते हो, कुछ Current Affairs के क्वेश्चन है इसमें, ठीक है, ना तुम Static की क्लास देखते हो, ना तुम जीएस की क्लास देखते हो, ना तुम्हारे पास जो कोर्स हैं वो देखते हो। तुम बस भेड़ चाल का हिस्सा बनी बैठे हो, कभी इधर कभी उधर, कभी इधर कभी उधर, भेड़ बकरियों जैसा हाल कर रखा है। कभी भीड़ इकट्ठी हुई वहां पे इकट्ठे हो जाओ, भीड़ उधर गई उधर चले जाओ, भीड़ में रह जाओगे, भीड़ से अलग होके कुछ काम करो थोड़ा सा, तब कुछ जाके बनेगा आप लोगों का। और हिंदी में आएंगे गुरु, हिंदी में इसके बाद आएंगे क्वेश्चन। तो देखिए जी क्या कहता है, नेशनल हैंडलूम डे जो है ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? सात अगस्त को, सेवंथ अगस्त को किया जाता है। दूसरा है इलेक्ट्रॉनिक कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के जो हेडक्वार्टर हैं, जहां आपका ये कहां पे है, that is in the Telangana, Telangana के अंदर है। Central marine fishery research institute जो है वो कहां पे है बताइए? This is in the Kochi, Kochi Kerala. Airports authority of India जो है वो कब स्टैब्लिश करी गई थी? हम्म, एयरपोर्ट्स अथॉरिटी जो है कब से एस्टेब्लिश करी गई थी? First April 1995, first April 1995। Headquarter is in the New Delhi. Global hunger index की रिपोर्ट को तैयार, तैयार कौन करता है? पहले आईएफपीआरआई करता था, आईएफपीआरआई, और इनके साथ जो था वेल्थ हंगर, मैं लिख देता हूं यहां पे wealth hunger, wealth hunger life, ठीक है बिल्कुल, and concern world wide, and concern world wide, ये आपको याद रखना है, कंसर्न वर्ल्ड वाइड, ठीक है, ये आपको याद रखना है। आईएफपीआरआई क्या है? पहली बात तो आईएफपीआर अब नहीं है, पहले इसको ये तीनों मिलके करते थे, आईएफपीआर ने यहां से स्टेप आउट कर लिया था। अब सिर्फ और सिर्फ जो है hunger the wealth, hunger the life and the concern world wide जो है इसकी रिपोर्ट को तैयार करता है। समझ आ गया आप लोगों को, ठीक है। तो I F, I F P R I क्या था? International international food policy research institute, अब इसका हिस्सा नहीं है ये। अब wealth hunger the life and concern world wide जो है global hunger index report provide करता है हमें। नेक्स्ट है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट कौन तैयार करता है? This is IMF, international monetary fund, अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक संघ। बीबी का मकबरा जो है कहाँ पे है? बीबी का मकबरा है आपका औरंगाबाद के अंदर, आजम शाह ने बनवाया था राबिया दुरानी के लिए, उनकी माता के लिए, महाराष्ट्र में। मद्रास हाई कोर्ट जो है, जैसे हम कहते हैं चेन्नई हाई कोर्ट पहले कहते थे, अब मद्रास हाई कोर्ट कहते हैं, तो ये क्या है? तमिलनाडु और पुडुचेरी, इनकी कॉमन हाई कोर्ट है। रणकपुर जैन टेम्पल, रणकपुर जैन टेम्पल बताइए कहां पे है? Yes, in the Rajasthan.
आगरा फोर्ट कहाँ पे है? आगरा फोर्ट फतेहपुर सिकरी और नियर आगरा, आगरा के अंदर ही लिखाएंगे हम इसको, आगरा के अंदर ही लिखेंगे हम, आगरा के अंदर है, ठीक है। और आगरा फोर्ट किसने बनवाया था? अकबर ने, रेड सैंडस्टोन के अंदर, लाल पत्थर के अंदर। क्लियर? सो आंसर आपके सामने है, ये आपको पता लग गया होगा कि, कि आप कितने पानी में हो। दस में से बताओ कितने नंबर आए आपके, कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ और अभी बताओ, और बाकी क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं आगे। तो देखिए जी, इन क्वेश्चंस को टिक कीजिए। एन राजम, एन राजम जो हैं ये बहुत आ, इनका जो है बहुत ख्याति है इनके, मतलब बहुत ख्याति अर्जित करी है। किस फील्ड के अंदर, किस फील्ड के अंदर इन्होंने ख्याति जो है अपनी अर्ज करी है और क्या अर्जित करी है, और जाने के बहुत ज़्यादा फेमस थे ये। तो ये किसके अंदर, किस फील्ड के अंदर जो है फेमस थे? Yes, very good. सो ये जो है वायलिन, आंसर इसमें क्या बनेंगे? सी ऑप्शन बनेंगे। ये इन्होंने इसमें ख्याति हासिल करी है, सी ऑप्शन क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बनेगा, वायलिन। ठीक है, ये हैं जी, ये हैं ये लेडी, ठीक है, ये इनका नाम क्या है? इनका नाम है एन राजम। यस, क्लियर हो गया। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए। Which of the following, which of the following year was a non cooperation movement spread suspended? देखिए जी, असहयोग आंदोलन की बात चल रही है। असहयोग आंदोलन जो है कब समाप्त किया गया था, ये बात कर रहा है। असहयोग आंदोलन कब समाप्त किया गया था? कमेंट सेक्शन में लिखो फटाफट और अभी बताओ जिसका आंसर आता है। अभी गांधी जयंती है आज, तो आपको सबको पता होगा, आप लोगों ने थोड़ा बहुत तो पढ़ी रखा होगा कि क्या है जी गांधी जयंती वगैरह, ठीक है। Gandhi Jayanti that is the birth anniversary of Mahatma Gandhi. इन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट करी थी। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट असहयोग आंदोलन स्टार्ट किया था। कब किया था इन्होंने? एक अगस्त नाइनटीन ट्वेंटी को। क्लियर। और इन्होंने क्या बोला था कि हम एक साल में आज़ादी दिलाएंगे, पूरा का पूरा वर्ल्ड, पूरा का पूरा इंडिया इकट्ठा हो गया था। और ये मूवमेंट इसीलिए लॉन्च करी गई थी। जलियांवाला बाग जो है हत्याकांड देखने को आपको यहाँ पे मिला था उन्नीस सौ उन्नीस के अंदर। क्लियर। उसके बाद हंटर कमेटी ने जनरल डायर को दोषी नहीं ठहराया और उसके बाद जो है ये हमने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट लॉन्च करी। क्लियर। और इसमें पूरा का पूरा इंडिया इकट्ठा था। गांधी जी ने एक अगस्त को स्टार्ट करी थी और ये इसके बाद एक हत्याकांड हो गया था पाँच फरवरी को, पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को। क्लियर। और वो कौन सा था? चोरा चोरी हत्याकांड। और ये कहाँ पे था? गोरखपुर के अंदर, यूपी के अंदर, जहां पे पुलिस मैन को, बाईस पुलिस मैन को जिंदा जला दिया गया था पुलिस चौकी के साथ। ठीक है। और इसके बाद गांधी जी ने यही चीज देखी तो बारह फरवरी को, बारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस को जो है इन्होंने अपना पूरा का पूरा सत्याग्रह है, ये नॉन कॉपरेशन मूवमेंट असहयोग आंदोलन बंद कर दिया। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? C option is the correct answer, C option. Clear हो गया।
हाँ सी ऑप्शन बनेगा, राइट आंसर बन जाएगा। क्लियर। 1920 मैंने आपको ऑलरेडी क्लियर कर दिया। 1942 के अंदर इन्होंने क्या स्टार्ट किया था? क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन स्टार्ट किया था 9 अगस्त 1942 को, 9 अगस्त उन्नीस सौ, सॉरी, 8 अगस्त 1942 को स्टार्ट किया था, 8 अगस्त को। क्लियर। और प्रॉपर तरीके से लॉन्च जो है पूरे वर्ल्ड वाइड, मतलब पूरे इंडिया में कब फैल गया था आपका? 9 को फैला था, 8 अगस्त को वैसे इन्होंने स्टार्ट कर दिया था। क्लियर। और 1941 इंडिविजुअल सत्याग्रह, व्यक्तिगत सत्याग्रह, और इसमें पहले कौन से पर्सन जिन जिनको कैप्चर किया गया था, जिनको पकड़ लिया गया था? आचार्य विनोबा भावे, आचार्य विनोबा भावे जो पहले सत्याग्रही थे जिनको पकड़ा गया था। क्लियर। और जिस दिन जिस दिन इन्होंने असहयोग आंदोलन किया था, एक पर्सन की डेथ हुई थी, that was Bal Gangadhar Tilak. Bal Gangadhar Tilak ji की डेथ हो गई थी, ये भी आपको क्लियर हो जाना चाहिए। समझ आ गया आप लोगों को? तो आंसर इसमें क्या बन गया आपका? दैट इज 19 जो है इन्होंने सस्पेंड की बात कर रहे हैं तो 1922 is the correct answer, 1922। चलिए जी, this is the non cooperation movement. Clear. Gandhi ji के साथ पूरा देश चल रहा है। गांधी जी ने यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें बोली थी, लोगों को बोला था कि चरखा, चरखा को कातो, मतलब क्या है, चरखा वाज अ नेशनल सिंबल और खादी नेशनल ड्रेस बना दी गई थी यहाँ पे। और गांधी जी ने यहाँ पे बोला था कि आप सारे स्कूल से, सभी गवर्नमेंट पोस्ट से सब जो है आप यहाँ पे इस्तीफा प्रोवाइड कर दो, इस्तीफा दे दो, ठीक है। जिससे क्या होगा, अगर क्या होगा कि पूरा का पूरा देश इकट्ठा होगा और पूरा साथ चलेगा तो देश आज़ाद होने के पूरे पूरे चांसेस रहेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी, इनमें से कौन सा जो शहर है वो वेल प्लान्ड सिटी है? Well planned city of India, well planned city of India जो है इनमें से कौन सी है? ये वेल प्लान्ड है और इसको मैं एक पिक्चर शो करता हूँ, आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा, ठीक है। तो ये आपको दिख गया होगा ये कौन सी सिटी है, ये इस तरीके से कौन बनाता है, ये पंजाब की capital that is that is Chandigarh. Chandigarh is a जो है वेल प्लान्ड सिटी है, क्लियर। और कैसे वेल प्लान्ड है वो आपको पता है कि वहाँ पे अगर आपने कहीं भी, भी गए हो ना तो प्रॉपर रोड्स हैं, प्रॉपर रोड्स के कैसे कहीं पे भी चले जाओ ना तुम उसी जगह पे पहुंच जाओगे, ऐसा है, मतलब घूम नहीं सकते क्योंकि मैं तो रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। तो Chandigarh is a well planned city, तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा। और वेल प्लान्ड सिटी और चंडीगढ़ को किसने बनवाया था? ला का, ली कार्बूजियर ने, ली कार्बूजियर ने बनाया था। क्लियर हो गया आप लोगों को? सो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन, चंडीगढ़। क्लियर। <laughs> हाँ, या चंडीगढ़ माई सिटी टू। चलिए जी अगला लगाइए। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखो जी फटाफट क्या कहता है और आंसर लगाने की क्वेश्चन टिक करने की कोशिश करना।
क्वेश्चन है, पहले Muslim president, the first Muslim president of Indian National Congress, पहले मुस्लिम राष्ट्रपति जो थे कहाँ के, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कौन थे? ये मैंने आपको कल भी एक्सप्लेनेशन में बताया था, अगर आपको याद हो, अगर सुनते हो, सिर्फ क्वेश्चन देख के टिक लगाते हो तो अलग बात है। अठारह सौ सतासी का एक सेशन हुआ था, कहाँ पे? मद्रास। मद्रास के अंदर सेशन के अंदर जो है ये प्रेसिडेंट बने थे, कौन थे ये? That is Badruddin Tyabji. Badruddin Tyabji is the correct answer, Badruddin Tyabji. Clear. और पहला सेशन जो है कहाँ पे हुआ था? बॉम्बे के अंदर, गोकुल दास तेजपाल कॉलेज में, वहां पे कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी। और दूसरा सेशन था आपका 1886 के अंदर कैलकाटा के अंदर, और ये सेशन में थे दादाभाई नौरोजी। और तीसरा सेशन था आपका मद्रास वाला बदरुद्दीन तैयब जी। और फोर्थ सेशन था आपका 1888 में, that is in the Allahabad. Allahabad के अंदर कौन थे? पहले क्रिश्चियन, पहले अंग्रेज, जॉर्ज यूल। क्लियर, ये आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है अब्दुल कलाम आज़ाद। अब्दुल कलाम आज़ाद सबको पता है जी, हमारे मिसाइल मैन ऑफ इंडिया हैं। Clear, missile man of India, the wings of fire इन्होंने लिखी है। और इन्होंने एक मॉडल दिया था जिसे हम क्या कहते हैं, पूरा मॉडल। पूरा मॉडल, पूरा मॉडल जो है 2010 में दिया था इन्होंने। क्लियर। और ये पूरा मॉडल का मतलब क्या है? Providing urban amenities in rural areas, मतलब जो शहरों में चीज़ें हैं वो आप गांव में पहुंचाओ ताकि अर्बनाइजेशन, शहरी की प्रॉब्लम जो आती है, क्राइम जो होता है उसको ख़त्म किया जाए, डेंसिटी जो हमारे शहरों की बढ़ रही है वो कम की जाए। क्यों? क्योंकि गाँव वाला शहर में क्यों आता है? पैसा कमाने के लिए, अपनी, अपने स्टेटस अप करने के लिए। तो वही चीज़ अगर आप गाँव में पहुँचा दोगे तो क्यों आएगा बंदा उठ के, ठीक है। तो ये सारी बातें जो हैं इन्होंने यहाँ पे करी थी। और यहाँ पे चीज़ ध्यान रखो, इट्स कॉल्ड अब्दुल, ये अब्दुल लिखा गया है तभी मैंने ये बताया आपको। अगर यहाँ पे आता अबुल कलाम आज़ाद, ओनली अबुल, अगर यहाँ पे आता अबुल कलाम आज़ाद, तो ये यंगेस्ट प्रेसिडेंट है हमारे आईएनसी के, और ये सबसे लॉन्गेस्ट टेन्योर भी रहा है, सबसे लंबे समय भी रहा है 1940 से 46 तक, ये आपको ध्यान रखना है। Clear, youngest president of INC भी रहे हैं। क्लियर हो गया आप लोगों को? यस। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? B option, Badruddin Tyabji is the correct answer. Clear. तो यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, so he was a Badruddin Tyabji जिन्होंने हमारा मद्रास सेशन जो है हैंडल किया था, मद्रास सेशन। क्लियर। सो मेरा पिक्चर दिखाने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आपको थोड़ी सी रंगीन पिक्चर दिखा रहा हूँ। पिक्चर का मतलब यहाँ पे ये है कि आपके चीज़ बस जानी चाहिए दिमाग में, क्योंकि पेपर में ये पिक्चर, मेरी आवाज़, सब चीज़ें गूंजेंगी, सब चीज़ें दिखेंगी आगे कि हाँ सर ने ऐसे करवाया था, ऐसे करवाया था, ऐसे करवाया था, तब जाके चीज़ें क्लियर होंगी आपकी। So he was a Badruddin Tyabji 1887। Next देखिए जी क्वेश्चन क्या कहता है। <clears throat> क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, नेशनल तानसेन सम्मान अवार्ड जो है संगीत का वो किसे दिया गया है, मतलब कौन सी स्टेट देती है? तानसेन सम्मान अवार्ड जो है ये कौन सी स्टेट देती है? तानसेन सम्मान अवार्ड देख ध्यान से बताइए कौन देती है। ये पहली बात तो ये अवार्ड जो है हिंदुस्तान क्लासिकल म्यूजिक में दिया जाता है, हिंदुस्तान क्लासिकल म्यूजिक में दिया जाता है। Clear, this is very very important, classical music में दिया जाता है। क्लियर, सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये कौन सी स्टेट देती है? ये देती है मध्य प्रदेश। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा, Madhya Pradesh is the correct answer. Yes, बहुत बढ़िया, जिनको आंसर पता थे बहुत बढ़िया। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल। मध्य प्रदेश के सीएम कौन है? शिवराज सिंह चौहान, शिवराज सिंह चौहान। और मध्य प्रदेश की जो गवर्नर है वो है आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल एक्चुअल में गवर्नर किसकी हैं? यूपी स्टेट की। इनको एडिशनल चार्ज मिला हुआ है मध्य प्रदेश का, क्योंकि लालजी टंडन की डेथ हो गई थी। ठीक है, अब यहाँ पे दो तीन चीजें और याद करूँ। तानसेन वर्ड आया है, तानसेन से हमें दिमाग में क्या आता है? तानसेन जो है रामतनु पांडे इनका ओरिजिनल नेम है, रामतनु पांडे। क्लियर, ये चीज़ ध्यान रखिए आपको, रामतनु पांडे और रामतनु पांडे। ठीक है, एक सेकेंड, हाँ ठीक है, रामतनु पांडे इनका ओरिजिनल नेम है। और इन्होंने जो है राग दरबारी गाते थे, ये राग दरबारी, क्लियर, ये अकबर के दरबार में सिंगर थे। बहुत बढ़िया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और ये जो है मेघ मल्हार, मेघ मल्हार, दीपक, ये सब जो है राग गाते थे। मेघ मल्हार का मतलब ये होता था कि जब गाते थे तो बारिश आ जाती थी, तो अब अपने आप दीपक जल जाते थे। अरे भाई ऐसे कैसे हो सकता है, पॉसिबल ही नहीं है। तो इसका मतलब पता है क्या होता था कि जब बारिश आएगी, लाइट चली जाएगी तो दीपक चल जाएंगे अपने आप। तो ये सीन होता था तानसेन के साथ। क्लियर। और ये नवरत्न में आता था, अकबर के दरबार में था ये। किसमें था? अकबर के दरबार में था ये, अकबर के दरबार में नवरत्न था। क्लियर। और यहाँ पे एक वर्ड और लिखा गया है, Hindustan classical music. Hindustan classical music किसने स्टार्ट किया था? Amir Khusro. So he is the founding father Khusro. Clear. और इनको और क्या कहते हैं हम? पैरेट ऑफ इंडिया, तोता ए हिंद कहते हैं, पैरेट ऑफ इंडिया, क्योंकि ये डिसाइपल हैं निजामुद्दीन औलिया के। क्लियर। और इन्होंने जो है हिंदुस्तान क्लासिकल म्यूजिक और प्लस सात सात राजाओं के टाइम पे जो है अमीर खुसरो रहे हैं। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो आंसर इसमें क्या बन जाएगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा, that is B option. Madhya Pradesh is the correct answer, Madhya Pradesh. <coughs> लगाओ जी आंसर लगाओ। द ग्रेट बैरियर रीफ जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है? ग्रेट बैरियर रीफ जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है? क्लियर। <clears throat> हम्म ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पे लोकेटेड है? तो चलो इसको मैं पहले आपको पिक्चर दिखा देता हूँ ग्रेट बैरियर रीफ की। So this was a this is a Great Barrier Reef. ठीक है, पिक्चर दिखाओ। This is the Great Barrier Reef. Clear हो गया आप लोगों को? ठीक है, so this is the Great Barrier Reef. इसको बड़ा करना हो तो अरे वो लगा होता ना नीचे, सो ये है जी आपका ग्रेट बैरियर रीफ, ठीक है। सो ये है आपका ग्रेट बैरियर रीफ, क्लियर। मैं दिखा देता हूं आप लोगों को, हाँ थोड़ा सा और थोड़ा सा माइनस कर देते हैं, हाँ सो उतना ही हो गया ये तो <laughs> कोई फ़ायदा नहीं हुआ। सो यहाँ पे है जी Great Barrier Reef, this is the Great Barrier Reef, ठीक है। सो ये वाला पार्ट है आपका Great Barrier Reef, this is the Great Barrier Reef. और ये कहाँ पे है? ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया का ये कौन सा पार्ट है? ईस्टर्न वाला पार्ट हो गया, ठीक है। ये कौन सा पार्ट हो गया आपका? ईस्टर्न वाला पार्ट हो गया, ईस्टर्न वाला पार्ट हो गया, क्लियर। और ईस्टर्न वाला भी हिस्सा है, तो ये जो है आपका ईस्टर्न वाले हिस्से के चक्कर में यहाँ पे कौन सा एरिया पड़ता है आपका? क्वींसलैंड वाला पार्ट। कौन सा? क्वींसलैंड वाला पार्ट बनता है। यहाँ पे क्वींसलैंड वाला ईस्टर्न वाली साइड के ऊपर देखने को आपको मिलता है। समझ आ गया आप लोगों को? This is the Great Barrier Reef, clear हो गया। अरे तुम तो मैनेज कर लोगे, बट मुझे तो सिखाना है, मुझे तो नई नई चीज़ें सीखनी है। तुम मैनेज कर लो, मेरे को क्या कर लो मैनेज तुम लोग, मेरे को तो नई नई चीज़ें सिखानी है और नई नई चीज़ें अभी इसमें और भी करनी है मैंने, ठीक है। चलो ये वाला पार्ट हो गया जी क्वींसलैंड वाला पार्ट इसमें देखने को आपको मिलता है। सो, अच्छा इसका आंसर देखते हैं। इसका जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा आपका? This is in the Australia. Answer इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा, ठीक है। हाँ मार्सुपियल एनिमल्स भी देखने को आपको मिलते हैं, बिल्कुल जी बिल्कुल बिल्कुल। Option A is the correct answer, that means Australia is the correct answer, clear. Australia is the right one, answer is A. Next question देखो, आंसर लगाओ इसका, टिक करो। <laughs> हम खिलाड़ी हैं, जहां से हम स्टार्ट कर देना बोलना, बच्चों की सिलेक्शन वहीं से स्टार्ट होती है, समझे। हम खिलाड़ी हैं और खिलाड़ी रहेंगे, लेकिन तब तक रहेंगे जब तक आप प्यार दोगे, ठीक है। तो देखिए जी क्या है, where is the National Academy of Agriculture Research Management, that means N A A R, National Academy of Agriculture Research Management जो है ये कहाँ पे है, बताइए जी कहाँ पे है ये, ठीक है। <clears throat> ये 1976 में बनी थी और काफ़ी बच्चे जो हैं इसमें ना आंसर गलत दे रहे हैं, ठीक है। आंसर वो दिल्ली दे रहे हैं, ये गलत हो जाएगा। इसका जो एक्चुअली आंसर है वो क्या है? Hyderabad. Hyderabad is the correct answer. This is a national academy, this is not the ICAR, International Council of Agriculture Research नहीं है ये। ये आईसीएआर के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? न्यू दिल्ली के अंदर हैं। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन और पूछा गया है, यहाँ पे पूछा गया है that is the National Academy of Agriculture Research. ध्यान रखो, गलती नहीं करनी, गलती नहीं करनी, आप गलत कर रहे हैं। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? B option is the correct answer. Dehradun, sorry Hyderabad is the correct answer. Dehradun मैंने बोला, चलो मैं आपको बता देता हूँ, फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है यहाँ पे, क्लियर। और यहाँ पे इंडियन मिलिट्री अकेडमी यहाँ पे देखने को आपको मिलती है।
सर्वे ऑफ इंडिया के हेडक्वार्टर हैं यहाँ पे, सर्वे ऑफ इंडिया के हेडक्वार्टर भी यहाँ पे हैं देहरादून में, ठीक है, याद रखिए। और यहाँ पे न्यू दिल्ली के अंदर national disaster management authority, management authority भी यहाँ पे बैठती है, जिसके हमेशा हेड कौन होते हैं, चेयरमैन कौन होते हैं, प्राइम मिनिस्टर देखने को आपको मिलते हैं, जो एक्शन लेते हैं। क्लियर हो गया आप लोगों को? सो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, बी ऑप्शन बनेगा। तभी मैं आपको कहता हूं कि यहाँ पे गलत करो, करना बनता है आपका यहाँ पे गलत, ठीक है, लेकिन यहाँ पे गलत करना बनता है, लेकिन पेपर में नहीं कर-, बनना बनता। इसीलिए नोट्स बनाओ प्रॉपर तरीके से, शॉर्ट नोट्स लिखो और आंसर देने की कोशिश करो। बताओ जी इसका आंसर बताओ, <clears throat> बताओ बताओ फटाफट फट, जल्दी जल्दी जल्दी। Deficiency of dash hormone leads to dwarfism, यानी कि बोनापन जो है इनमें से कौन सा हार्मोन कर देता है, which hormone leads to the dwarfism. Dwarfism जो है वो कौन सा हार्मोन करता है, यानी कि बोनापन कौन सा हार्मोन करता है। हमारी बॉडी के अंदर जो है सोमैटोट्रोपिक हार्मोन निकलता है, सोमैटोट्रोपिक हार्मोन जिसे आप क्या कहते हैं, ग्रोथ हार्मोन, ठीक है। और अगर ये हार्मोन जो है हमारी बॉडी में बढ़ जाए, इंक्रीज हो जाए, तो पर्सन को क्या हो जाता है, जिजेंटिज्म। क्या हो जाता है, जिजेंटिज्म, मतलब हाइट ही बढ़ती जा रही है। अगर कम हो गया तो ड्वार्फिज्म हो जाता है, ड्वार्फिज्म, ड्वार्फिज्म, क्लियर। और अगर मैं कहूँ कि ये हमारी बॉडी में बढ़ता भी जा रहा है, प्लस जो चिन्ह है आपकी ठोड़ी जिसे आप कहते हो, ये बाहर को निकल रही है जैसे खली में है, तो उसको हम क्या कहते हैं, एक्रोमेगैली। क्या कहा जाता है, एक्रोमेगैली कहा जाता है। समझ आया? और इसका कौन सा जी, जो कौन सा हिस्सा है, कौन सा पार्ट करता है आपका बोनापन, that is the growth hormone. Option A is the correct answer, option A. Clear हो गया जी आपको। फिर लिखा हुआ है थायरोक्सिन हार्मोन। थायरोक्सिन हार्मोन जो है आयोडीन की कमी से कम हो जाता है और प्लस थायराइड ग्लैंड से निकलता है, और थायराइड ग्लैंड में ग्वाइटर रोग, घेंघा रोग हो सकता है। क्लियर, ग्वाइटर रोग, घेंघा रोग हो सकता है। इंसुलिन जो है वो क्या है आपका हार्मोन है, और ये कहाँ से, इंसुलिन हार्मोन कहाँ से निकलता है, पैंक्रिया से, अग्नाशय से। और ईस्ट्रोजन, ईस्ट्रोजन हार्मोन बताओ क्या होता है, ये फीमेल बॉडी के अंदर होता है, फीमेल बॉडी के अंदर जो सेकेंडरी सेक्सुअल करैक्टर पैदा करने में उसमें मदद करता है, secondary sexual character. Clear. So answer इसमें क्या बनेगा जी आपका, growth hormone is the correct answer, answer is A option. तो this is the, this is the hormonal वाला पार्ट मैं आपको बता दें, बताना चाहता था, क्योंकि इसमें मैंने इसलिए पिक्चर बनाई। क्या है यहाँ पे, this is the pituitary gland, जिसे आप क्या कहते हो, पीयूष ग्रंथि कहते हो, पीयूष ग्रंथि। क्लियर। सो पीयूष ग्रंथि में मेनली पिट्यूटरी ग्लैंड ही आपको बताना है इसमें मैंने, तो इसका एंटीरियर लोब, पोस्टीरियर लोब है, आपको जाना नहीं है इसमें। और पिट्यूटरी ग्लैंड के जितने भी हार्मोन्स निकलते हैं वो कहाँ से निकलते हैं, ये वाले पार्ट से, and this is called hypothalamus, जिसको मैंने ग्रीन कर दिया, सो दिस इज कॉल्ड आपका hypothalamus. Clear, this is called hypothalamus. इसीलिए पिट्यूटरी ग्लैंड को हम क्या कहते हैं, मास्टर ग्लैंड, क्योंकि ये सारे बॉडी की ग्लैंड्स को जो है एक्टिवेट करता है। हाइपोथैलेमस जो है सारे हार्मोन यहाँ से निकलते हैं। और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको और दिखाता हूँ, ये वाला पार्ट, ठीक है, this one, this is called pineal gland. और पीनियल ग्लैंड जो होती है हमारी सबसे शॉर्टेस्ट ग्लैंड है, बिल्कुल ही छोटी छोटी सी ग्लैंड है हमारे ब्रेन के अंदर। This is very very important part. Clear हो गया आप लोगों को? सो आंसर इसमें क्या बन जाएगा आपका? आंसर जो बन जो भी बना था इसमें आंसर आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है। समझ आ रहा है आप लोगों को? समझ आ रहा है आप लोगों को? क्लियर हो गया सबको? और ना इसको इसको जो है आपको ऐसे करके देखोगे तो नहीं दिखने वाला, फ़ोन को ऐसे करके देखा करो। अगर लैपटॉप पे देख रहे हो तो, तो फुल स्क्रीन पे देखा करो, और फ़ोन पे देख रहे हो तो ऐसे देखा करो। तब जब पिक्चर दिखानी होती है तब टेढ़ा कर लिया करो, बीच में अगर किसी ने कमेंट डालने तो अलग बात है, ठीक है। जब आप जब आप पिक्चर देखते हो तो फ़ोन को टेढ़ा करा करो ताकि आपको प्रॉपर तरीके से दिखे। चलिए जी आगे लगाओ जी आंसर इसका क्या बनेगा। The currency of Myanmar is, Myanmar की करेंसी यानी कि बर्मा की करेंसी इनमें से कौन सी है? बाकी मैं बताता हूँ, आप आंसर लिख के बताओ। वैसे तो डॉलर जो है ये तो मेन हम यूएस की बात करते हैं, वैसे तो बहुत सारे देशों के यूएस के डॉलर मान के चलो। रुपी जो है इंडिया की है, और टका जो है आपकी बांग्लादेश की है, कयात जो है आपकी ये है आपकी म्यांमार बर्मा की। तो आंसर इसमें क्या बन जाएगा आपका? डी ऑप्शन बन जाएगा, that is Myanmar Burma kyat is the currency. Answer is D option is the correct answer, D. तो ये this is the currency, this is the currency of Myanmar, D option बनेगा, ठीक है, kyat. Next, who is the author of Mrichchhakatika? Mrichchhakatika पुस्तक के लेखक कौन है? मृच्छकटिका पुस्तक के लेखक कौन है? सारे लिखते हैं हम और हम आंसर देने की कोशिश करो। बाकी आप वारामहीरा, वारामहीरा जी ने क्या लिखी थी? पंच सिद्धांतिका, पंच सिद्धांतिका इन्होंने पुस्तक लिखी है, पंच सिद्धांतिका। क्लियर। दूसरा लिखा हुआ है विशाख दत्त। विशाख दत्त ने कौन सी लिखी थी? दो पुस्तकें लिखी थी, मुद्रा राक्षस, मुद्रा राक्षसा और one more is the Devi Chandraguptam, Devi Chandraguptam, ठीक है, ये इन्होंने पुस्तक लिखी थी। फिर लिखा हुआ है Shudraka, Shudraka is the right answer. Answer इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा, Shudraka is the correct one. Clear हो गया आप लोगों को? सो आंसर इसमें क्या बन जाएगा आपका? C option is the correct answer. तो ये है जी मृच्छकटिका, शूद्रक द्वारा लिखी गई है मृच्छकटिका। क्लियर हो गया? This is the book Mrichchhakatika. Next, Kathakali dance form जो है ये कौन सी स्टेट से जो है ओरिजिनेट हुआ है? कथकली डांस जो है ये कौन सी स्टेट से ओरिजिनेट हुआ है? फटाफट बताइए कथकली डांस कौन सी स्टेट से ओरिजिनेट हुआ है? यस, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, सबको आता है। चलो आपको पहले कथकली दिखा देते हैं, चलो बाद में दिखाता हूँ। कथकली डांस फॉर्म है जी आपका केरल का। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा। केरल, केरल के अंदर एक और डांस फॉर्म है मोहिनीअट्टम, Mohiniyattam is a very famous dance in the Kerala. Karnataka में आपको याद करना है जक्षगन। जक्षगन पेपर में बहुत बार पेपर में पूछा जाता है जक्षगन, क्लियर। कर्नाटक में जक्षगन। और यहाँ पे एक डांस फॉर्म और भी बड़ा फेमस है, लंबी। लंबी डांस भी बड़ा फेमस है। है तो बहुत सारे डांस फॉर्म, लेकिन ये आपको याद करने हैं, ठीक है। और यहाँ पे लिखा हुआ है राजस्थान। राजस्थान में क्या है जी? घूमर, घूमर, घूमर डांस, ठीक है। गाने भी बहुत सुने होंगे आप लोगों ने। घूमर है, चक्री, चक्री डांस वहां पे बड़ा फेमस है, ठीक है। फिर लिखा हुआ है तमिलनाडु। यस बताइए तमिलनाडु में कौन से हैं? That is the Bharatanatyam, Bharatanatyam, ठीक है। भारतनाट्यम पता लग गया आप लोगों को। इट्स नेक्स्ट है कोलाट्टम, इट्स कोलाट्टम, ठीक है। ये भी कहाँ का है? तमिलनाडु का डांस फॉर्म है। यस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्लियर। सो आंसर इसमें क्या बन जाएगा आपका? Kerala is the correct answer, Kerala. Clear हो गया आप लोगों को। So this was, this is the answer. अब आपको दिखाता हूं कि ये जो कथकली कैसा दिखता है, कथकली डांस फॉर्म क्या होता है। ये होता है जी कथकली, ठीक है। कथकली में एक्चुअली क्या होता है कि यहाँ का खेल है सारा, सारा का खेल यहाँ पे है द फेशियल एक्सप्रेशन, क्लियर। आपने देखा होगा बहुत सारी डांस फॉर्म देखी होंगी जहाँ पे आपके आई से एक्सप्रेशन करते हैं। So this is the dance form of the जो है Kerala Kathakali. This is very very important, clear, याद रखना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए जी, सीवी रमन। सीवी रमन को जो है अवार्ड मिला था, <clears throat> नोबेल प्राइज मिला था। कौन सी फील्ड में इनको नोबेल प्राइज मिला था बताइए जी, कौन सी फील्ड में इनको नोबेल प्राइज मिला था? फिजिक्स की फील्ड में। और इन्होंने क्या किया था? लाइट की स्कैटरिंग। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा। प्रकाश का बिखरना इन्होंने बताया था। और जब भी स्कैटरिंग ऑफ लाइट होती है, और मैंने आपको क्या बताया था कि जब भी स्कैटरिंग ऑफ लाइट होती है तो हमेशा सिंगल कलर का फिनोमिना आता है। The blue colour of the ocean, the blue colour of the sky, ये सारे किसमें आते हैं? लाइट स्कैटरिंग में आते हैं। और प्लस एक चीज़ आपको याद करनी है कि सीवी रमन जी को जो अवार्ड मिला था ये 1930 में मिला था। और प्लस इन्होंने अट्ठाईस फरवरी, अट्ठाईस फरवरी का जो दिन है नेशनल साइंस डे हम कहते हैं, नेशनल साइंस डे, क्लियर। और इसी दिन जो है इनको जो है नोबेल प्राइज मिला था फिजिक्स के अंदर। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बन जाएगा। फिर लिखा हुआ है यहाँ पे radio activity. Radio activity actually तीन लोगों ने डिस्कवर करी थी। नाम हेनरी बेकुरल का आता है। Henri Becquerel is a main person, clear. लेकिन इनके अलावा मैरी क्यूरी और पेरी क्यूरी भी थे, मैरी क्यूरी और पेरी क्यूरी भी थे, ठीक है। लेकिन नाम मेन किसका आता है? हेनरी बेकुरल का नाम आता है। और रेडियो एक्टिविटी का मतलब क्या होता है? अल्फा बीटा गामा रेज निकलनी, क्लियर। फिर लिखा हुआ है क्रायोजेनिक्स। क्रायोजेनिक्स इंजन होते हैं जो किसके, किस चीज के ऊपर काम करते हैं? लो टेम्परेचर के ऊपर। जो लो टेम्परेचर के ऊपर काम करते हैं that is called cryogenics, clear. Sonometer लिखा गया है। सोनोमीटर का मतलब ही आपको पता है, सोनो मतलब साउंड, साउंड के लिए रिलेटेड आएगा, ठीक है, जिसमें हम फ्रिक्वेंसी जो है कैलकुलेट वगैरह करते हैं, कैसे होती है ये। तो ये सारे क्लियर हो गए होंगे। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, ठीक है।
So this this is this this is the C V Raman ji. तो ये सी वी रमन जी हैं और this is the light scattering जो ये कर रहे हैं, लाइट स्कैटरिंग फिनोमिना इन्होंने बताया था किस तरीके से जो प्रकाश है वो बिखरता है और एट द एंड जो है आपको कलर फिनोमिना देखने को मिलता है। Clear. So this was C V Raman ji. चलिए जी अगला देखिए, अगला क्वेश्चन देखो जी क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम्म the world human rights day हम कब सेलिब्रेट करते हैं? ह्यूमन राइट्स डे यूएन के अंदर है जी, यूएन के अंदर है world human rights day, UN मनाता है और इसमें आप बताएंगे कि ये हम सेलिब्रेट कब करते हैं। बताइए जी फटाफट बताइए। हम्म हम्म बिल्कुल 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 ठीक है जी। तो ये हम सेलिब्रेट करते हैं कब? दस दिसंबर को हम सेलिब्रेट करते हैं, टेंथ ऑफ दिसंबर को। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। 24 अक्टूबर का दिन तो आपको पता होगा, 24 अक्टूबर का दिन होता है हमारा यूएन डे, जिसमें हम यूनाइटेड नेशन बना था 24 अक्टूबर 1945 को। हेडक्वार्टर कहाँ पे है इनके? न्यूयॉर्क के अंदर हैं। क्लियर, न्यूयॉर्क के अंदर हैं। और दूसरा है जी 25 नवंबर। 25 नवंबर को क्या होता है? International day for elimination of violence against children, against women sorry, यानी कि वायलेंस को ख़त्म करना, हिंसा को ख़त्म करना, ठीक है, किसके किसके साथ? विमेन के साथ। The international day of elimination of violence against the women, ये हम 25 नवंबर को सेलिब्रेट करते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा आपका? 10 December is the correct answer, tenth of December. Clear, 10 December इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। और एक चीज़ आपको मैं बताता हूँ, ह्यूमन राइट्स के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन काम करती है जिसे आप कहते हो एमनेस्टी इंटरनेशनल। एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है, कहाँ पे हेडक्वार्टर है इसके? लंदन के अंदर है। एमनेस्टी इंटरनेशनल के लंदन के अंदर हेडक्वार्टर्स हैं। सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ United Nation human right council के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं, United Nation human right council के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं, कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे। So this is a national international human rights day. Freedom आज़ादी दो, इक्वालिटी समानता दो, डिग्निटी मतलब एक अच्छी लाइफ दो आप, पीस शांति दो, जस्टिस न्याय दो, रूल ऑफ लॉ कानून का रूल चलना चाहिए, होप इच्छा रखते हैं, आशा आशा रखते हैं कि हमें जो है प्रॉपर तरीके से राइट्स प्रोवाइड किए जाएंगे। So this is the human rights day, December ten is the human rights day. Clear हो गया आप लोगों को? चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, लगाइए जी इसमें, ठीक है, लगाओ फटाफट आंसर दो, फटाफट आंसर दो। इसमें क्या कहता है, इसमें बोल रहा है कि डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाओ, मतलब क्या हो गया, अवरोही क्रम में, बड़े से छोटा जो है आपका, बड़े से छोटा जो है आपका वो आपका कॉन्टिनेंट जो है वो प्रॉपर तरीके से लगाइए, बड़े से छोटा कॉन्टिनेंट लगाइए, क्या बनेगा। देखिए जी सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट क्या है हमारा, एशिया, देन है अफ्रीका, देन उसके बाद North America, South America, Antarctic, Europe and Australia. Clear, सबसे बड़ा एशिया, सबसे छोटा ऑस्ट्रेलिया, सबसे बड़ा एशिया, सबसे बड़ा सबसे छोटा ऑस्ट्रेलिया। तो यहाँ पे देखो जी क्या बनेगा, सो एशिया नंबर वन पे आएगा, मैं लिख देता हूँ आपको, ठीक है, एशिया नंबर वन पे आएगा, दूसरे दूसरे नंबर पे आएगा अफ्रीका, तीसरे पे आएगा नॉर्थ अमेरिका, चौथे पे आएगा साउथ अमेरिका, फिफ्थ पे आएगा यूरोप, और फिफ्थ पे आएगा यूरोप, सॉरी यूरोप से पहले क्या कौन आता है? अंटार्कटिक। यूरोप से पहले अंटार्कटिक, देन यूरोप, और लास्ट में आपका ऑस्ट्रेलिया। ये आपको ध्यान रखना है। तो these are the seven continents जो आपको पता होने चाहिए। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? इसमें आंसर क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा, Asia, Africa, North America and South America. Asia, Africa, उत्तरी अमेरिका और दक्षिण America is the correct answer. Answer is C option. Clear? So this is the आपका जो है मैप है, ठीक है, this is the map. Clear हो गया आप लोगों को? हम्म, so this is the map. तो यहाँ पे एक चीज देखो जी क्या है, सो एशिया नंबर वन पे आ गया, so this is the Asia number one, और दूसरे नंबर पे आ गया आपका Africa, this is the Africa, और उसके बाद नॉर्थ अमेरिका तीसरे नंबर पे, चौथे पे आपका आ गया साउथ अमेरिका, ठीक है, और पांचवें पे आ गया आपका अंटार्कटिक, और छठे पे आपका आ गया क्या यूरोप, और सातवें नंबर पे क्या आ गया आपका Australia. This is super important question. Clear? Pacific Ocean लिखा गया है यहाँ पे, Pacific Ocean is the the world largest ocean, world largest ocean. Clear? Atlantic Ocean यहाँ पे आ गया जो सबसे बिजिएस्ट ओशन है, और इंडियन ओशन यहाँ पे आ गया। क्लियर? यहाँ की जो सैलिनिटी है वो जितनी चाहिए हमें 35 ग्राम, वो बिल्कुल बराबर है, ठीक है। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है, क्लियर हो गया। सी ऑप्शन बनेगा भाई, सी ऑप्शन बनेगा। यहाँ पे, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? साउथ अमेरिका पहले लिखा हुआ है, और तीसरे नंबर पे नॉर्थ अमेरिका है। नॉर्थ अमेरिका पहले आता है और साउथ अफ्रीका, साउथ अमेरिका बाद में आता है, ठीक है। So this is the correct one. So next लगाइए जी, इसका आंसर लगाइए, फटाफट लगाइए इसका आंसर। क्वेश्चन देखिए जी क्या कहते हैं, रूस को यूरेशिया नहीं कहते, यूरोप प्लस एशिया यूरेशिया तब कहा जाता है। चलो जी आगे देखते हैं क्या कहते हैं question. The first women prime minister of any country of the world, जो पहली महिला जो प्रधानमंत्री इनमें से कौन सी थी? पहली प्रधानमंत्री महिला किसी भी देश की, वर्ल्ड की, वो कौन सी थी? तो वो थी that is Sirimavo Bandaranaike जी। तो एस बंडरनायके आप याद रखिए, आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बन जाएगा। और ये कहाँ की थी? श्रीलंका की प्राइम मिनिस्टर थी, श्रीलंका की प्राइम मिनिस्टर थी। क्लियर? हाँ, तो इसमें श्रीलंका की जो कैपिटल है that is Colombo, and दूसरी कैपिटल क्या है? जयवर्धने कोटा समथिंग ऐसे नाम है, मेरे दिमाग से स्किप कर गया, जयवर्धने कोटापुरम कुछ ऐसे नाम है। जयवर्धने कोटा तो इसका तो मुझे I am damn sure comment section में लिख के बताएंगे कोलंबो के अलावा इनकी कौन सी कैपिटल है श्रीलंका की, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ और आपको बताता हूँ, हमारे देश की पहली सीएम, पहली सीएम, ठीक है, वो कौन थी? That is Sucheta Kripalani, Sucheta Kripalani. और ये कौन सी स्टेट की थी? यूपी स्टेट की थी। ये किसी भी हमारे देश की पहली सीएम, लेडी सीएम। और पहली लेडी गवर्नर कौन बनी है? सरोजिनी नायडू जी, और ये भी यूपी स्टेट की बनी थी, सरोजिनी नायडू। क्लियर? दोनों ही यूपी स्टेट से बिलोंग करती हैं। CM was Sucheta Kripalani and Naidu, Sarojini Naidu is the governor. Clear? ये आपको ध्यान रखना है। सो, ये हैं जी बंडरनायके। क्लियर हो गया? सो, ये हैं बंडरनायके, ये आपको ध्यान रखना है।
चलिए जी आगे। <clears throat> सो, अगला क्वेश्चन देखो, ध्यान से समझने की कोशिश करो क्या बोलता है। Which economic problem creates in the economy due to the deficit financing. अगर वित्त की कमी आ जाती है, अगर वित्त की कमी आ जाती है तो हमें देश में कौन सी प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है? वित्त की कमी से कौन सी प्रॉब्लम देखने को आपको मिलेगी? डेफिशिएंट फाइनेंसिंग का मतलब क्या होता है कि आपको भाई घाटा पड़ गया, और घाटा पड़ गया, घाटे के टाइम पे किसने क्या किया, आपको फाइनेंस कर दिया। फाइनेंस का मतलब क्या होगा, पैसा दे दिया। और घाटा किसको पड़ता है, मेनली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, ठीक है। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को फाइनेंस कौन प्रोवाइड करेगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को RBI प्रोवाइड करेगा। अब RBI कहां से प्रोवाइड करेगा, नया नोट छापेगा, ठीक है, नया नोट छापेगा और प्रॉपर तरीके से जो है हमारे लोगों को, गवर्नमेंट को प्रोवाइड कर देगा। अब गवर्नमेंट किस चीज़ के लिए लेना चाहती है, गवर्नमेंट क्या करती है, मार्केट में पैसा लगाना चाहती है। गवर्नमेंट जो करना चाहती है, जो इसके प्रोजेक्ट रुके हुए हैं उसको, उसको कंप्लीट करना चाहती है। इस तरीके से डेफिशिएंट फाइनेंसिंग में चीज़ें करी जाती हैं। क्लियर। अब जब आप एक चीज़ बताओ, एक तरफ से गवर्नमेंट को घाटा पड़ रहा है और एक तरीके से जो है पैसे भी ली जा रही है RBI से, तो क्या होगा? आप एक चीज़ देखो, जो अभी वाली सिचुएशन चल रही है इसमें क्या है कि गवर्नमेंट को घाटा पड़ा हुआ है, हमारी जीडीपी कितनी नेगेटिव में चल रही है, और आप एक चीज़ कोई भी बाहर खरीदने जाते हो तो क्या होता है, क्या होता है तब, तब आप क्या होता है, किसी भी चीज़ में रेट जो है किसी भी चीज़ का वो इंक्रीज हो रखा है, तो that means increase in the price level is the correct answer. Answer इसमें क्या बनेगा, सी। ये बैंक, यार एक चीज बताओ, एक छोटी चीज मत सोचा करो, इंपैक्ट बड़ा होता है किसी भी चीज का, छोटा इंपैक्ट नहीं होता, यही चीज है। तो आंसर इसमें सी बनेगा। लॉस ऑफ बैंक्स का क्या मतलब है इसमें, बैंक्स का क्या लॉस होने वाला है, कुछ भी नहीं होने वाला। बैंक अपना काम करिए, अरे तुम अगर पैसे लेना चाहते हो तो लो, नहीं लेना चाहते हो ना लो, ठीक है। बैंक का कुछ नहीं होने वाला, बैंक का कुछ नहीं होगा, आप लोगों को फर्क पड़ने वाला है, चीजें आपके लिए बढ़ेंगी, रेट आपके लिए बढ़ेंगे, ठीक है। गवर्नमेंट को क्या फर्क पड़ेगा और बैंक को क्या फर्क पड़ेगा। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, C option is the correct answer, increase in the price level. Clear. लगाओ जी इसका आंसर लगाओ फटाफट। हम्म क्वेश्चन है, Lakshmibai national university of physical education कहाँ पे है? Lakshmibai national university of physical education जो है वो कहाँ पे है, फटाफट बताइए। Lakshmibai national university of physical education कहाँ पे है? ये एमपी के अंदर है, इतना मैंने आपको हिंट दे दिया। एमपी में यहाँ पे कौन सी जगह के ऊपर है? This is in the Gwalior, this is in the Gwalior. C option is the correct answer, Gwalior के अंदर है। This is the national university of physical physical education Gwalior. Clear. और किसकी मिनिस्ट्री के अंदर आती है? Ministry of youth affairs and sports के अंदर आती है। और हमारे यूथ अफेयर मिनिस्टर कौन है? किरण रिजिजू, किरण रिजिजू। क्लियर। और अरुणाचल प्रदेश से सांसद हैं ये।
चलिए जी अगला लगाइए, कौन सा आर्टिकल बताता है आपको यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज, जाने के वयस्क मताधिकार का मतलब? ये कौन सा आपका अनुच्छेद बताता है? वयस्क मताधिकार का मतलब ये होता है कि कोई भी बंदा 18 साल और 18 प्लस है वो वोट कर सकता है। ये सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट हुई थी जिसमें ये बोला गया था कि कोई भी बच्चा जो, कोई भी बंदा जो है आपका 18 साल का होगा वो आपको वोट कर सकता है, ठीक है। और इसमें वो आर्टिकल कौन सा है? आर्टिकल नंबर 326 है। सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। और अगर आपसे पूछा है कि राइट टू वोट किस तरीके का राइट है, ये आपका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, संवैधानिक राइट है। संवैधानिक है तभी तो संविधान में लिखा हुआ है आपका, ठीक है। और दूसरा, अगर पेपर में ये वर्ड नहीं आता तो आप लीगल राइट टिक करोगे, यानी कि हमारा ये लीगल यानी कि कानूनी अधिकार है, क्लियर। और अगर दोनों ऑप्शन में आ जाते हैं तो आपका आंसर बनेगा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट। अगर दोनों ऑप्शन में आ गए और पेपर में आ गया बी ए एंड बी तो दोनों को टिक करोगे आप, क्लियर हो गया आप लोगों को। सो आंसर इसमें आपका समझ आ गया, अंडर आर्टिकल 326 में बोला जाता है। 324 की बात करते हैं तो ये कौन है भाई? Election commission of India. Election commission of India अभी कौन है हमारे? सुनील अरोड़ा, सुनील अरोड़ा, क्लियर। अब मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे हमारे इनमें से इलेक्शन कमीशन जो होते हैं वो तीन मेंबर होते हैं। एक तो होता है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, दूसरे दो अलग होते हैं इलेक्शन कमिश्नर। उनमें से अभी एक जो है, एक पर्सन जो है वो चेंज हुए थे, जो आपके एडीबी के, एशियन डेवलपमेंट बैंक के जो है वाइस प्रेसिडेंट बने हैं। उनका नाम लिख के बताइए कौन बने हैं और उनकी जगह पे कौन आया है। अभी Current Affairs में था, न्यूज़ में था, और देखता हूँ कौन कितने Current Affairs पढ़ता है मेरे सूबा वाले। और आर्टिकल 19 जो है आपका वो है right to freedom, right to freedom के बारे में। आर्टिकल 51 ए फंडामेंटल ड्यूटी के बारे में, हमारे मौलिक कर्तव्यों के बारे में। कहाँ से लिए हैं हमने? रशिया से, यूएसएसआर से लिए हैं। कितने लिए थे पहले? 10 फंडामेंटल राइट्स ड्यूटी ली थी बयालीसवें संशोधन के अनुसार। फिर हमने ग्यारहवीं ऐड करी 86 अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग, छियासीवें संशोधन के अकॉर्डिंग ऐड किया, क्लियर। तो आंसर इसमें क्या बन जाएगा आपका? C option is the correct answer, C option, clear. पढ़ते हैं भाई मेरे से, बिल्कुल पढ़ते हो, Current Affairs पता लग गया। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, the currency of Nepal is, Nepal की करेंसी इनमें से कौन सी है? नेपाल की करेंसी कौन सी है देखते हैं, देखेंगे कौन सी है बाद में। पहले लिखे जी यहाँ पे क्या है आपकी रुपी। सो रुपी क्या आपकी है? इंडिया की भी है और नेपाल की भी है, तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बन जाएगा। टका मैंने आपको बताया था बांग्लादेश की है। यहाँ पे लिखा हुआ है रुपया, ये वाला रुपया जो है ये कहाँ की है? इंडोनेशिया की, इंडोनेशिया की, क्लियर। और यहाँ पे अगर आ जाता रुफैया, मालदीवियन रुफैया, ये मालदीव्स की है, क्लियर हो गया, ये मालदीव्स की है। और यहाँ पे रुपया वर्ड आया है, डॉलर आपको मैंने अभी बताया था, clear. Answer is A. Nepal है, नेपाल की जो कैपिटल है वो क्या है? काठमांडू। काठमांडू किसके हेडक्वार्टर हैं? सार्क के, South Association for South Association of Regional South South Asian Association for Regional Corporation, clear. Answer इसमें क्या बनेगा आपका? दैट इज ए ऑप्शन बनेगा, रुपया is the correct answer, rupee, clear. Comment section में लिख के बताएंगे अभी सार्क के जो हेड हैं वो कौन है। कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे सार्क के हेड अभी कौन है, रिसेंटली कौन अपॉइंट किए गए हैं, तो बताएंगे फटाफट, ठीक है।
चलिए जी अगला लगाइए क्वेश्चन। तो छोड़ो ये क्वेश्चन देखने को, नेपाल की बात है यहाँ पे। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए, परकिंजे फाइबर आर स्पेशलाइज्ड, क्या होते हैं परकिंजे फाइबर, बताइए जी फटाफट। परकिंजे फाइबर जो होते हैं ये क्या होते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन को देख लो, अभी मैं इसको डिस्कस करता हूं और पहले आपको दिखाता हूं ये वाला पार्ट, ठीक है। सो दिस इज द जो आपका हार्ट वाला पार्ट आता है, तो ध्यान से समझना है इसको, ठीक है। ध्यान से दिख रहा है ना अच्छे से, तो दे, देखिए जी क्या है, बड़ा करने की जरूरत है, बड़ा तो नहीं करने की जरूरत, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे क्या है भाई, हार्ट वाला पार्ट आ रहा है। तो यहाँ पे पहले मैं आपको पार्ट बता देता हूँ, आता कैसे होता है, ब्लड, ब्लड का सर्कुलेशन कहाँ से चलता है। तो पहले क्या होता है कि आपका जो प्रॉपर तरीके से जो है ब्लड पूरा का पूरा कैसे चलता है, आपका जो हार्ट बीट होती है एसए नोड होता है, एसए नोड, एसए नोड कहाँ पे, this is the node, SA node and this one is a node, SA node यहाँ से, और फिर जाता है यहाँ पे, ये है एसए नोड, ठीक है, और ये वाली जो है ये क्या है, एवी नोड, क्लियर हो गया। फिर आता है आपका बंडल ऑफ हिज, फिर आ गया ये वाला पार्ट, यहाँ से ब्लड जाता है, so this is called bundle of His, और लास्ट में आपका आता है ये वाला part, clear, this is the Purkinje fibre, Purkinje fibre is the last. और परकिंजे फाइबर जो है आपका, जूम करना है, कोई दिक्कत नहीं है, जूम कर देते हैं भाई, लो कर दिया जूम आपका, ठीक है। सो मैंने जूम भी कर दिया आपका, तो देखो जी इसका आंसर क्या बनेगा, ठीक है। सो ये बन गया जी आपका कौन से वाला part, this is this is the SA node and this is the AV node and this is the this is the आपका बंडल ऑफ हिज, और ये लास्ट में बन गया आपका परकिंजे फाइबर, क्लियर हो गया। तो इसमें क्या होता है कि जब आपका ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर तरीके से चलता है ना, वो ऐसे देखने को आपको मिलता है, क्लियर। और यहाँ पे क्या होता है कि हार्ट बीट यहाँ से स्टार्ट हुई, हार्ट बीट आपकी प्रॉपर एसए नोड से स्टार्ट होती है, blood circulation heart beat proper तरीके से ऐसे चलती है। ये परकिंजे फाइबर जो है लास्ट में, ठीक है, ये आपके क्या है, मसल फाइबर्स हैं, मसल फाइबर्स हैं, ये मसल मांसपेशियां हैं। और मांसपेशियों में क्या होगा कि अगर यहाँ पे गड़बड़ होगी तो हार्ट अटैक के आने के पूरे पूरे चांसेस देखने को आपको मिलते हैं। समझ आ गया। तो इसमें आपका आंसर देखते हैं क्या बनेगा। Purkinje fibres are specialised, they are the muscle fibres in the heart, muscle fibres in the heart. Answer इसमें D option is the correct answer. D option क्या, ठीक है, डी ऑप्शन बनेगा, राइट आंसर बन जाएगा। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे लिखा हुआ है न्यूरॉन्स, न्यूरॉन्स जो होते हैं हमारी बॉडी के अंदर सबसे लॉन्गेस्ट सेल होते हैं और इनकी मिनिमम रीजनरेशन पावर होती है। ब्लड के सेल तो आपको पता है कौन कौन से हैं, आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी है और प्लेटलेट्स वगैरह देखने को आपको मिलते हैं। स्किन की बात करें तो skin is the largest organ of the body और स्किन के अंदर होती हैं सीबेशियस ग्लैंड, सीबेशियस ग्लैंड देखने को आपको मिलती हैं जो सबसे ज़्यादा जो है आपका सीबम और पसीना वगैरह प्रोड्यूस करती हैं। क्लियर। तो चलते हैं जी आगे।
सो ये थे आज के क्वेश्चन, क्लियर। आज के क्वेश्चन ये थे और इस लेक्चर की पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिल जाएगी dr vipan goyal के नाम से, और प्लस इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं dr vipan goyal के नाम से। जितने भी लेक्चर्स होते हैं सारे मैं यहाँ पे शेयर करता हूँ। चार बजे, नौ बजे, साढ़े पाँच बजे क्लास होती है हमारी डेली। और जीएस कोर्स मेरा परचेज कर सकते हैं। ऐसे ही हमारा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स है, दो पेड कोर्सेज आते हैं मेरे, और ये दोनों पेड कोर्सेज आप परचेज कहाँ से कर सकते हो, ये कर सकते हो आप Studyiq ऐप से। तो Studyiq ऐप आपको डाउनलोड कर लेनी है, ठीक है। तो आपको नजर आएगा पे, पे, यहाँ पे होम पेज, यहाँ पे लिखा होगा बेस्ट सेलिंग कोर्स, यहाँ पे लिखा है व्यू ऑल, इसको दबाना, ये तीसरे चौथे नंबर के ऊपर दिख जाएगा जिसमें पूरी थियरी डिस्कस की हुई है, और ये लास्ट में दिखेगा आपको एमसीक्यू कोर्स। जो भी इसमें जब आप बाय नाउ करते हो ना तो एक कूपन कोड मिल जाता है, तो आप डिस्काउंट ले सकते हो, और इसके अंदर जो है V I P five hundred coupon code लगा के डिस्काउंट ले सकते हो जीएस कोर्स में। तो भाई ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, नहीं करोगे तो कोई मैटर नहीं करता, ठीक है, कोई मैटर नहीं है, बस हाँ आपको अच्छा लगना चाहिए, आपकी पढ़ाई अच्छी होनी चाहिए, समझ आ गया, ठीक है जी। सुबह मिलेंगे और शाम की संडे वाली क्लास देखना मत भूलना। संडे वाली क्लास हमारी नौ बजे अगेन टेन थाउजेंड जो संडे वाली जो क्लास होगी उसके अंदर हम बेस्ट हंड्रेड डिस्कस करेंगे। And the second thing is कि जो बेस्ट फाइव हंड्रेड की क्लास मैंने डाली है टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स के अंदर, वो देख लेना बहुत अच्छे से और मुझे बताना क्या रिस्पॉन्स आया है, कैसे आपकी क्लास है। तो ये था आज के लेक्चर के अंदर, ठीक है। बिल्कुल मेहनत करनी पड़ेगी अगर जीना है, जीना है, ये दुनिया दुनिया जीने नहीं देगी तुम्हें, ठीक है, ये दुनिया तुम्हें जीने नहीं देगी और तुम्हें जो है जीना पड़ेगा, ठीक है। और जीना कैसे पड़ेगा, पढ़ के पढ़ना पड़ेगा भाई, पढ़ना पड़ेगा, पढ़ना तो पड़ेगा। और प्लस मैं हमेशा एक बात बोलता हूँ कि हमेशा ये याद रखना, अगर आप कभी भी आ, मतलब कहते हैं कि मेरा मोराल डाउन हो रहा है, तो हमेशा एक चीज़ याद रखना, कोई तो पढ़ रहा है। मैं हमेशा वर्ड यूज़ करता हूँ, कोई तो पढ़ रहा है। अगर आपने सोच लिया ना कि सच्चे में कोई पढ़ रहा है, ठीक है, तो आप कभी भी ऐसे फील कर ही नहीं पाओगे, मतलब मोराल डाउन हो रहा है, मतलब मतलब डिप्रेशन, ये चीज़ें आएंगी नहीं आपके सामने। जब आपके सामने आ गया ना कि कोई पढ़ रहा है, भाई मुझे पढ़ना है जोश से, ठीक है, और भीड़ का हिस्सा मत बनो। मैं हमेशा एक बात कहता हूँ, भीड़ का हिस्सा बनते हो तो भीड़ में खो जाते हैं बच्चे, ठीक है। सो बस ये ध्यान रखना, ठीक है। हाँ बिल्कुल, जो टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स है प्रॉपर इस तरीके से है, इंग्लिश हिंदी दोनों दिखते हैं उसमें, और हम प्रॉपर तरीके से डिटेल में डिस्कस करते हैं वो। बेस्ट 500 ये क्वेश्चन वो हैं कि जो हमारे पेड ग्रुप वाले बच्चे हैं टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स वाले, उसके अंदर मैंने एक्चुअली क्या है कि उनके अक्टूबर के अंदर exam है, अभी जो सिलेबस मैं डेली की डेली ऐड करता हूं, तो उन्होंने एक मुझे रिक्वेस्ट करी थी कि सर हमें कुछ एक्स्ट्रा करवा दीजिए, क्योंकि टेन थाउजेंड एमसीक्यू अभी कोर्स कंप्लीट होने में टाइम लगेगा, क्योंकि अभी साइंस वगैरह वहाँ पर चलनी बाकी है, ज्योग्राफी चल रही है, हिस्ट्री वो तो मैंने कंप्लीट करी दी है, हिस्ट्री पॉलिटी वगैरह, बहुत सारी चीज़ें और भी चलती जा रही हैं साइड बाय साइड। तो उनके कहने पे तो मुझे लगा कि नहीं यार उनको दे देना चाहिए क्योंकि उनका exam है, ठीक है कोई बात नहीं, हमारा कोर्स तो साथ साथ चलता ही जाएगा, लेकिन ये ज़रूरी है, तो इसीलिए मैंने उनको क्वेश्चंस प्रोवाइड किए हैं टेन थाउजेंड एम सी कोर्स वालों को, जो आपके अक्टूबर मंथ के अंदर जो exam होंगे ना बहुत हेल्प करेंगे उसके अंदर, ठीक है। तो जिन्होंने कोर्स परचेज करना है तो कर लो, मैं तो सिर्फ यही कहूँगा अगर आपकी इच्छा है बाकी। So good luck guys, take care and bye bye, thank you so much, good luck, जय हिंद।